नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने primary education point YouTube channel में। जैसा कि आप सभी को पता है, आज HTET LEVEL-2 के लिए जो आपका पेपर हुआ है, मैं उसकी हिंदी का हल करवा रहा हूँ। आज मैं आपके सामने हिंदी का सोल्यूशन लेकर आया हूँ। सबसे पहले किस वाक्य में संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग हुआ है? जो संबंध बोधक अव्यय होता है उसमें क्या होता है कि और या के अंदर लिखा हुआ मिलता है, या जो अव्यय शब्द संज्ञा सर्वनाम का संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से बताते हैं। ठीक है, जहाँ पर यहाँ पर देखो, राधा ऊपर नाचती है। राधा कहाँ नाचती है? राधा ऊपर नाचती है। अनीता राधा से मधुर गाती है। अनीता राधा से मधुर गाती है। तो यहाँ पर देखो, अनीता राधा से, किससे? राधा से मधुर गाती है। तो यही क्या होगा यहाँ पर उत्तर होगा। ठीक है, से या इसमें क्या है, अनीता राधा से, इसमें भी क्या बताया गया है, संबंध सूचक है, क्या है, से। ठीक है, से या के है, ये क्या है, संबंध बताते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है, अक प्रत्यय युक्त पद नहीं है। अब देखो विधायक, इसमें क्या है, विधायक में क्या है, प्रेरक, अक है यहाँ पर भी। निंदक में भी क्या है, अक है। विधायक विधायक यहाँ भी क्या है, अक है। अब यहाँ देखो लड़ाक, यहाँ क्या है, आक है। तो ये क्या होगा, इसका उत्तर होगा। उसके बाद देखो थर्टी थ्री है, किस विकल्प में नित्य पुल्लिंग संज्ञा है? नित्य पुल्लिंग यानी जो सदैव पुल्लिंग में, पुल्लिंग में ही रहते हैं। जैसे देखो खरगोश, अब खरगोश क्या है, सदैव पुल्लिंग में रहता है। इसके आगे हम नर या मादा लगाकर क्या करते हैं, इसका लिंग बदलते हैं। गिलहरी सदैव स्त्रीलिंग में रहती है, बटेर भी स्त्रीलिंग में रहती है, कोयल भी स्त्रीलिंग में रहती है। ये क्या होगा, इसका उत्तर होगा। उसके बाद देखो समास क्या है, समास विग्रह की दृष्टि से अनुचित यानी सही नहीं है। मातृ मातृभक्ति, माता के लिए भक्ति, बिल्कुल क्या है, सही है। उसके बाद देखो वाग, वागवीर, ठीक है, वाक में वीर, वाणी में वीर। इंद्रिया, इंद्रिय जय, इंद्रियों के लिए जय। देखो यहाँ क्या दिया हुआ है, इंद्रियों के लिए जय नहीं, इंद्रियों की जय होगा, जो कि यहाँ पर क्या है, गलत है, समास विग्रह गलत है। यही क्या होगा, इसका उत्तर होगा। उसके बाद है सैंतीसवां है, वर्णोच्चारण की दृष्टि से बेमेल चुनिए, यानी जो वर्ण हम उनका उच्चारण करते हैं। अब देखो ओ औ कंठोष्ठ, बिल्कुल कंठ और ओष्ठ, ओष्ठ दोनों से बोले जाते हैं। वह फ दंतोष्ठ बिल्कुल सही है। द आप सभी को पता है, त थ द ध न, ये क्या है, दंतोष्ठ, दंत, दंत से बोले जाते हैं, ठीक है, दांतों से बोले जाते हैं। ये क्या लिखा है यहाँ पर, तालु, जो कि गलत है, हमने गलत ही बताना है। उसके बाद है गलत समास विग्रह चुनिए। दूर के लिए दर्शन, दूर के लिए दर्शन नहीं होता, दूरदर्शन होता है, दूर से दर्शन, यही क्या है, गलत है। दूर से आगत, दुरागत, ये बाकी सही है। पाठशाला, पाठ के लिए शाला। उसके बाद है नाम धातु क्रिया नहीं है। नाम धातु क्रिया क्या होती है? नाम धातु क्रिया में इसमें क्या होता है, जो संज्ञा सर्वनाम विशेषण शब्द क्रिया का रूप ले ले तो उसे हम मूल रूप को हम क्या कहते हैं, नाम धातु कहते हैं। जैसे बात से बतियाना होता है, हाथ से हथियाना होता है, उसी प्रकार क्या होगा, लात से लतियाना होगा। लात से क्या होगा, लतियाना होगा। ठीक है, नाम धातु क्रिया नहीं है। लात से लतियाना बिल्कुल सही है, झूठ से झुठलाना और गाल से गलियाना, यहाँ पर क्या होगा, सजाना, क्या है, नाम धातु नहीं है। उसके बाद देखिए, उसके बाद है किस विकल्प में अनु उपस्वार का प्रयोग नहीं हुआ है। अब देखो अनु, अनुजमा में सवार बिल्कुल सही है, ठीक है, अनु संग बिल्कुल सही है, अनुजमा संग, अनु अनुजमा में उदार, अनुदार बिल्कुल सही है, अनुशक्ति, ठीक है, यहाँ पर क्या दिया हुआ है, अनु अनुशास्ति दिया हुआ है यहाँ पर, लेकिन होता क्या है, अनुशस्ति होता है, यही क्या है, गलत है। उसके बाद है, उसके बाद वर्तनी दृष्टि से अशुद्ध बताना हमने जो गलत है, ठीक है, तिरपन भी ऐसे ही लिखा जाता है। अंत्याक्षरी बिल्कुल सही है, छिपकली सही है, अजमाइश नहीं होता, आजमाइश होता है, क्या होता है, आजमाइश होता है। उसके बाद है अनिश्चयवाचक सर्वनाम वाला विशेषण बताइए, यानी जिसमें निश्चित नहीं है। अब देखो यहाँ पर मैं कुछ पुस्तकें, कुछ पुस्तकें अभी ये तो गिनी जा सकती हैं, ये तो अनिश्चित संख्यावाचक तो हो सकता है। दाल में कुछ काला है, अब दाल में काला है, अब काले को थोड़ी गिना जा सकता है, तो क्या है ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, यही क्या होगा इसका उत्तर होगा। उसके बाद है सुपसर्ग का प्रयोग, सु उपसर्ग रहित पद चुनिए। सुसुप्ति बिल्कुल सु का प्रयोग हुआ है। स्वस्थ, ठीक है, इसमें भी किसका प्रयोग होता है, सु। सौलभ्य, इसमें सु का प्रयोग होता है। सोष्टो होता है जो उसमें उपसर्ग सु नहीं है, यही क्या होगा इसका उत्तर होगा। उसके बाद है किस शब्द में व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ है। देखो वागीश्वर बहुत बार आता है ये एग्जाम्पल, और जब भी आपको व्यंजन संधि समझाया जाता है तो वाक जमा में ईश्वर ही आपको बताया जाता है। उसके बाद है संधि विच्छेद की दृष्टि से असंगत चुनिए। संधि विच्छेद की दृष्टि से असंगत चुनिए। फणी जमा में इंद्र, सुधी जमा में इंद्र बिल्कुल सही है, सुधींद्र। अभी जमा में इष्ट अभिष्ट, और रजनी जमा में ईश रजनीश, ठीक है, लेकिन हमने क्या करना है, असंगत बताना है। फणी देखो यहाँ पर, फणी जमा में इंद्र, ये ऐसे होगा फणी जमा में इंद्र। उसके बाद है टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है, वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है। अब देखो जो वाक्य में प्रयुक्त क्रिया है वो क्या है, यहाँ पर देखो प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है, जिसमें कोई काम खुद नहीं करवा के दूसरे पर करवाया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर है संयुक्त क्रिया। संयुक्त क्रिया क्या होती है, जिसमें दो भिन्नार्थक क्रियाओं के संयोग से बनने वाली क्रिया होती है। जैसे वह चला गया, ये यहाँ भी दो से नहीं बना हुआ, ठीक है। उसके बाद है रंजक क्रिया, ठीक है। रंजक क्रिया क्या होती है, जिसमें क्रिया क्या होता है, जैसे ऐसी क्रिया होती है जो मुख्य क्रिया के साथ लगकर उसके अर्थ को विकसित करती हैं। टहलना स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर है क्रियार्थक संज्ञा, ठीक है। देखो ये मैं स्पष्ट नहीं कर पाऊंगा, इसका उत्तर जहाँ तक है मैं इसका उत्तर स्पष्ट नहीं कर पाऊंगा। उसके बाद है प्रत्यय की दृष्टि से असंगत विकल्प बताइए। अथ ओड़ी, हथ नहीं होता, आथ, आथ होता है, यही क्या इसका उत्तर होगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर, कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।